अस्सलाम वालेकुम, आज हम बना रहे हैं Anda Ki Kadai. Recipe पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। अब रेसिपी बताती हूँ आपको। एक पैन लेंगे, उसमें हाफ़ कप ऑयल डालेंगे और एक बड़े साइज़ का प्याज बारीक काट कट करके वो सौते करेंगे ऑयल में। प्याज को फ्राई नहीं करना है, बस सौते करना है। प्याज सॉफ्ट हो जाएगा तो ये चार मीडियम साइज़ के टमाटर चॉप किए हुए वो उसमें डाल देंगे और उसको भी सॉफ्ट होने तक सौते करेंगे। टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे तो एक टेबल स्पून भर के जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालेंगे। उसका भी कच्चापन दूर होने तक उसको भूनेंगे टमाटर प्याज के साथ। और तीन हरी मिर्ची ली हूँ बारीक काट के। ये मेरी तेज़ वाली नहीं है, आपको चाहिए तो तेज़ वाली ले लेना। उसको भी प्याज के साथ फ्राई करेंगे। नमक डालेंगे एक टीस्पून, एक टीस्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, क्वार्टर टीस्पून हल्दी पाउडर और हाफ टीस्पून गरम मसाला पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाले को अच्छे से भूनेंगे और फिर दो बॉईल करके आलू डालेंगे उसमें। कच्चे नहीं डालना, बॉईल करके डालना। उसको क्यूब्स में काट के मसाले में डालेंगे। मसाला अच्छे से भून गया है, अब उसमें अंडे डालेंगे। मैंने छः अंडे डाली हूँ। आप लोग भी ऐसा फोड़ के एक एक करके डालना अंडे को। अंडे डालने के बाद उसको ऐसे ही छोड़ देंगे पाँच मिनट तक उसको सेटल होने के लिए, क्योंकि हमको अंडा कढ़ाई बनानी है, उसकी भुर्जी नहीं। अगर इसको हिलाएंगे तो भुर्जी बन जाएगी। फिर इसको आस्ते आस्ते थोड़ा चम्मच हिलाएंगे, फिर इसको कुक होने के लिए रखेंगे। बारीक गैस पे कुक होने के लिए रख देंगे अंडे को। और फिर आस्ते आस्ते उसको थोड़ा मसाले में मिक्स करेंगे। उसको ऐसे टुकड़े टुकड़े रखना है, उसको एकदम ये मैश नहीं करना है। और फिर कोतमीर डालेंगे और एक टीस्पून कसूरी मेथी हाथ पे क्रश करके डालेंगे।
फिर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये बहुत अच्छी बनी थी कढ़ाई, आप लोग भी प्लीज़ ज़रूर ट्राई करना और रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। इसको पाव के साथ सर्व करेंगे। इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।